दोस्तों अगर आप पास Motorola H55G Phone है तो आज के इस वीडियो हम आपको बताने वाले हैं कि इस फोन में आप जो notification आती है Locked Screen होने के बाद वो आप कैसे उनको control कर सकते हैं यारी notification को on-off कैसे कर सकते हैं इसके लिए simply आपको अपने फोन की setting को open कर लेना है सबसे पहला option मिलता यहाँ पर देखें search setting का तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको लिख देना है notification जैसे यह आप notification लिखेंगे बहुत सारे option आपके सामने यहाँ पर open हो जाएंगे आपको क्या करना है जहाँ पर भी notification लिखा देख रहा है सिर्फ notification यह देखिए notification दिख रहा है यहाँ पर हम click कर देंगे अब यहाँ पर आप देखेंगे तो आपके सामने बहुत सारे option फिर दिखाई देंगे आपको जाना है यहाँ पर देखिए notification on lock screen यह option दिख रहा है इस option पर हमको click करना है अब यहाँ पर तीन option मिलते है show conversation, default and silent दूसरा है hide silent conversation and notifications तिसरा है don't show any notifications तो आपको अगर notification नहीं दिखानी है तो सबसे नीचे वाले option पर click किजेगा अन्य था आप सबसे पहले option पर click कर सकते हैं यह second वाले पर अब देखिए हम last ओले पर click कर देंगे तो क्या होगा कि कोई भी लाग होने के बाद हमारे mobile में कोई भी जो notification है वो नहीं दिखाई देगी